हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा नमस्कार। आज मैं एक बहुत ही हेल्दी और यूनिक तरीके से आपके साथ एक recipe शेयर कर रही हूँ, जिसे आप बच्चों को भी tiffin box में दे सकते हैं, साथ ही आप अपने हस्बैंड को भी दे सकते हैं बना करके। तो चलिए इस recipe को मैं बनाना शुरू करती हूँ। बहुत ही आसान है, झट से बन भी जाती है। तो इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले एक कप सूजी लेंगे। सूजी आप मोटा या महीन कोई भी ले सकते हैं। सूजी में हम तीन चौथाई कप यानी एक कप से थोड़ा सा कम पानी डाल देंगे और अच्छे से इसे हम एक बार मिला लेंगे और ढक के इसे हम 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 20 मिनट में जो है सूजी हमारा अच्छे से फूल जाएगा। तो सूजी का फूलना बहुत ज़रूरी है। अगर आपका सूजी नहीं फूलेगा तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा और बनाने के बाद आपका ना टाइट टाइट सा हो जाएगा। इसलिए सूजी को फुलाना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए 20 मिनट के बाद हमने इसे चेक कर लिया, हमारा सूजी जो है अच्छे से फूल चुका है। अब इसमें हम आधा कप ड्राई फ्रूट्स का पाउडर डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने अखरोट, काजू, बादाम और किशमिश लिया है। आपके पास अगर ड्राई फ्रूट्स नहीं है तो आप नारियल का भी पाउडर डाल सकते हैं। साथ ही इसमें हम चार से पाँच बड़ी चम्मच के करीब चीनी का पाउडर डाल देंगे। चीनी के पाउडर के जगह आप गुड़ का पाउडर भी डाल सकते हैं। चीनी और गुड़ जो भी आप डालें अपने स्वाद के अनुसार थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें हम धीरे धीरे दूध डालेंगे। दूध जो है बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। दूध हमें एक बार में नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके मिलाते रहना है। हमें इसे अभी गाढ़ा ही रखना है क्योंकि आगे भी हम इसमें कुछ मिलाने वाले हैं, इसलिए अगर दूध ज़्यादा डाल देंगे तो ये बहुत ही पतला हो जाएगा। तो यहाँ टोटल मेरा आधा कप के करीब दूध लगा है। अब इसे हम कलरफुल और हेल्दी बनाने के लिए इसमें हम चुकंदर का जूस डालेंगे। तो बहुत ही आसान है, मैंने चुकंदर को घीस लिया था और उसका जूस निकाल लिया, एक कपड़े में डाल के निचोड़ लिया था। तो ये टोटल जो है चार बड़ी चम्मच के करीब चुकंदर का जूस है, तो हम इसे डाल देंगे। चुकंदर जो है हमारे शरीर के लिए बहुत ही हेल्दी होता है, तो अगर इसे यहाँ पे डाल देंगे तो एक तो ये बहुत ही कलरफुल हो जाएगा, दूसरा ये बहुत ही हेल्दी भी हो जाएगा। तो अब हम चुकंदर के जूस को डाल के इसे अच्छे से एक बार मिला लेंगे। इसे ज़्यादा फेंटने की ज़रूरत नहीं होती है, बस हम अच्छे से मिलाने के बाद इसे एक से दो मिनट के लिए हम फेंट लेंगे, जिससे कि बैटर जो है बिल्कुल हल्का सा थोड़ा हो जाएगा। इसका जो गाढ़ापन है वो आपको इतना ही रखना है, इससे अगर ज़्यादा रखेंगे तो बहुत मोटा निकलेगा और अगर आप पतला कर दिए तो वो भी वो अच्छा नहीं बनेगा। तो आप इसी तरह से इसका बैटर तैयार कर लीजिएगा। अब यहाँ पे पहले से ही मैंने घी को अच्छे से गर्म कर लिया है। घी जो है मीडियम हीट पे होना चाहिए। आप घी के जगह रिफाइंड ऑयल या कोई भी cooking ऑयल ले सकते हैं। जैसे हमारा घी गर्म हो जाएगा उसमें हम एक कलछी डालेंगे और इसे हम धीमी आंच पर दोनों तरफ से अलट पलट के हम इसे पकाएंगे।
इसे जो है हमें धीमी आंच पे ही पकाना है, नहीं तो क्या होगा कि ऊपर से तो जल्दी से ये कलर आ जाएगा, लेकिन ये अंदर से कच्चा ही रह जाएगा। देखिए कितना खूबसूरत ये देखने में लग रहा है। बच्चे तो बनाते ही इस पे टूट पड़ेंगे और बच्चे क्या बड़े से बुजुर्ग को भी ये बहुत ही पसंद आएगी। तो इसी तरह से मैं दूसरा भी बना करके निकाल लूँगी। बहुत ही आसान है, झट से बन भी जाती है और ज़्यादा इसमें ताम झाम भी नहीं है। और होली का भी मौसम आ रहा है हमारे बिहार में, तो ये होली में बनती ही बनती है। आपके यहाँ ये होली में बनती है या नहीं बनती है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमारे यहाँ इसे पुआ बोला जाता है, आपके यहाँ इसे क्या बोलते हैं वो भी हमें प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। तो देखिए कितनी खूबसूरत हमारी ये सूजी और चुकंदर का जो है पुआ बनके तैयार हो चुका है। इसे आप आलू की तरी वाली सब्जी के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे दही के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, आप इसे धनिया वाली चटनी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इस तरह से बना करके आप अपने बच्चों को tiffin box में दीजिए, अपने हस्बैंड के lunch बॉक्स में बना करके दीजिए, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार बनती है। आप सभी को यदि फ्रेंड ये मेरी recipe पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर करना, साथ ही अपना एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर देना। तो इस तरह से आप होली पे भी बनाइए, टिफ़िन के लिए बनाइए, lunch dinner के लिए बनाइए। खुश रहिए।